नमस्कार स्वागत अब सभी का हमारा राजिस्थान में और मैं हूँ आपके साथ शिवांगी पारिक तो चलिए बुलेटिन की शुरुबात करते हैं लेकिन उससे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइन्स पर कुरणाकार में नियमु का उलंगन करने वालों पर सकती तेरा लाग चालान कर बाईस करोड का सुर्माना वसूला लाठी डिसकॉम का रले पर किसानों ने किया धर्णा प्रदर्शन डिसकॉम के खिलाब जमकर की नारे बाजी पावटा में धूमदाम से मनाई गई सुबाचंद्र बॉस की जैनती और अब खबरे विस्तार से कोरोनकाल में राजस्तान एपिडेमिक अध्यदेश के उलंगन के मामले में राजस्तान पुलिस ने ताबट तोड कारवाई कर रिकॉर्ड जुर्माना वसूला है इस दोरान पुलिस ने राजिसान एपिडेमिक अध्यदेश के उलंगन करने पर करीब पांच लाख लोगों के चालान काटे हैं वही मोटर वीकल एक्ट के तहट करीब आठ लाख वाहनों का चालान किया गया है पुलिस ने इन कारवायों से करीब 22 करोड से अधिक की राशी बतार जुर्माना वसूल की है पुलिस मा निर्देशक भूपेंदर सिंग यादव ने आमजन से चिकितसा एवं स्वास्त विभाग द्वारा जारी गाडलाइन की अनुपालना करने मास्क पहने, सोचल डिसेंसिंग रखने और हाथ धोने के प्रती विशेश सतरता बरक्तने का आग्रे किया है उन्होंने कहा है कि कोरोना संक्रमन की रोक थाम के लिए इन दिशा निर्देशों की अनुपालना नहीं करने वालों के खिलाफ नियम अनुसार सक्त कारवाही अमल में लाई जाएगी प्रदेश में कोरोना संक्रमन की रोक थाम के लिए लागू राजिस्तान एपेडेमिक अध्यादेश के तहट अब तक 4 लाग से जादा व्यक्तियों का चालान कर 7 करोड से भी अधिक रुपे का जुर्माना वसूल किया जा चुका है इसमें सरवादिक सलो पर मास्क नहीं लगाने पर 2 लाग मास्क पहने बिना लोगों को सामान बेशने पर 11,500 सोशल डिस्सेंसिंग की पालना नहीं करने पर 2,89,520 व्यक्तियों के चालान किये गए हैं जोदपुर में पुलिस कमिनिस्ट्रेट पर डांग्यावास थाना पुलिस को अवैद हत्यारों की धरपकड को लेकर बड़ी सफलता मिली है पुलिस ने 5 अवैद देसी पिस्टल, 7 जिंदा कार्टू, उसके साथ में एक चोरी की बाइक, वेकार को जब्ट के लिए एक हत्यार तसकर, जब्दीश, चाट और उसके सहयोगी, रमेश और दो खरीदारों सहीत 4 आरोपियों को गिरफतार किया है फिलाल पुलिस चारो आरोपियों से पूछताच करने में जुटी हुई है अभी तक की पूछताच में आरोपी ने ये हत्यार मृद्य प्रदेश से लाने की बात सुईकार की है DCP East धर्मेंदर सिंग यादम ने कहा कि पिछले कुछ समय से लगातार जोदपुर शहर में अवैध हत्यारों की खरीद फरोग के शिकायत मिल रही थी लॉकडाउन के बाद से ही इस पर गठित विशेश टीम डांगियावा स्थाना पुलिस ने अवैध हत्यारों के खिलाफ कड़ी कारवाई करते वे पांच अवैध देशी पिस्टल साथ जिन्दा कार्टूस के साथ ही आरोपियों के कबजे से चोरी की बाइक और कार को भी जब्त किया है पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर पूछतार शुरू कर दी है डिसीपी ने बताया कि आरोपिय जगदीश जाट के खिलाफ पूर्म में भी आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्ज है वही रमेश खोकर के खिलाफ भी आर्म्स एक्ट सहित विबिंधाराओं में मुकदमे दर्ज है इसी तरह आरोपि, रामदेव, जाट और सुनील विश्णोई से पूछताच कर आरोपियों के अपरादिक रिकॉर्ड तलाश कर रही है यह दोनों ने आरोपियों से अवैध हत्यार खरीद किये थे आरोपियों कितार सेंटर जेल से भी जुड़े हो सकते है साथ यह आरोपियों कितार ग्राविन शेत्र में किसी गैंग से भी जुड़ाव है इसके बारे में अभी पुलिस चार्च कर रही है हमारे पास यह सूचना आने लगी थी कि फिर से हत्यारों का खरीद फरोख जो है जो पूर रेंज और कमिशनर रेंट में वापस से चालू हुआ है पूर में भी आप लोगों को पता है कि मद्धिप्रदेश इसका सोर्स रहा है इस पर्टिक्लर केस में भी यग्यात हुआ है कि मद्धिप्रदेश से यहां के जो कुछ स्मगलर्स और कुरियर है वहासर कुछ हतियार लेकर आये थे इनमें चार लोग आज विरफतार किये गए हैं दांगियावास थाने के द्वारा और पाँच हतियार जो है हवैत देशी पिस्टिल साथ कार्थूर्स एक चोरी की मोटरसाइकल वर एक कार इसमें सीज हुआ है इसमें जगदीश नाम का वेक्ति है वह स्मगलर की तरह है इसकी पहचान हुई है जो इन मुख्य काम करता है और इसने रामदेव नाम का वेक्ति जो की दांग्यावस का रहने वाला है इसको एज कैरियर यूज किया था और दो बायाज है रमेश खोकर और सुनील विश्णोई जो की तिलवासनी विलाडा और जाजिव्याल विश्णोईयां थाना पर लाने की रहने वाला है इसी बात जरूर है उनके एक गैंग से जुड़े होने की बात सामने आएगा खरीदारों के पूरू में मुकदमे हैं एक तो रमेश कोकर वांचित है बिलाडा थाने में एंडी पीस के मामले में और सुनील विश्णोई के दो पूराने मुकदमे हैं जिसमें 307 अटी मटे 25 एक डेफिनेटली तर्सकर है और दूसरा भी बदमाश रहती है ती कट्टा है जो कि पूरू में भी आप लोगों ने देखा है कि मद्यप्रदेश में जो पर्टिकलर कम्यूनिटी है वो जो देशी पिस्टल अपने घरों में बनाते हैं वही पिस्टल पताया कि feedback आने लग कि मुव्मेंट चालू हुआ है तो वापस से जो हमारे नोन क्रिमिनल्स हैं जो हमारे टार्गेट पर रहते हैं उनके बारे में लगातार इंटेलिजेंस गैबरिंग कुलीस कर रही है और इसी दौरान पुलीस को यह सूचना मिली थी कि कुछ हदियार वापस से इधर आए ह में कुछ गैंग जो है रेगुलर आपरेट कर रहे हैं चाल रहे हैं आप ही मैं किसी पर्टिकिलर गैंग का नाम नहीं लेना चाहesome और नुसंधान का विश्य हैं लेकिन ग्रामींट और कमिश्णरेट में इधर यहुआ रिगुलर ओंड ली आपरेट कर रहे हैं जिसमें या लिंकेज है वो और आगे चलके हम लोग खुलासा करेंगे अभी ये कारवाई यहीं नहीं रुखेगी अभी और भी हमें प्लूस जो मिले हैं उस पे हम लोग आगे कारवाई करेंगे पहले किसी वेक्ति को और्स्ट किया गया फिर उसने सुष्णा दिया कि मैंने उससे मंगवाया उससे जोड़ पॉर्ब कर जैसा कि içन सब्का प्रीव्यर्स प्रिमिनल रेकॉर्ड है और तो उविसली इनका जेल में भी आपस में संपर्क पूर्ण में रहा ही लगाना तो मुश्किल है बट अभी इस वर्स शायद सतर से ओपर हतियार जो है पिलीस कमिशनरेट में पकड़ा है जो कि पिछले वर्स से कहीं डबन ट्रिपल होगा और जो अभी काफी हतियार पकड़े गए है काफी हतियार है अभी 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 हम लोग शायद सर्फेस पे ही है और डीप जाने की जरुवत है नहीं कह सकता हूं संख्या का तो अनुमान लगाना भी कुश्किल है बड़े वैपारियों की ही पूरू में भी हुई है जैसा कि आप ल जल के साथ हो रहा है कारवाई ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लोग जो खरीद रहा है उसे पकड़ रहे हैं तफलायर को भी पकड़ रहे हैं और आगे भी कुछ हमारे रिडार पे हैं इसी केस में उनको भी पकड़े हैं इसी के तहट उनका मिठानिया शेतर में जनसववाद कारेकरम हुआ जिस पर मठानिया पुलिस ने उनके खिलाफ कोरोना गाइडलाइन की पालना नहीं करने पर मुकड़मा दर्च किया है पुलिस ने इस कारवाई को लेकर भाचपा कारेकरतों मिभारी रोश व्यप्थ है वही पूर्व विदायक सियॉल का कहना है कि स्थानिय जनपृतिनियों के दबाव में ओसिया उपकंड अधिकारी में आनन फाना में मठानिया कजबे में मुख्य बाजार में एकतरित स्थान पर अचानक फिर से कंटेंडमेंट शेतर खोशित कर पुलिस पर दबाव बनाया था तब जातर मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है जबकि उक्तसान जनसंपर्क सल के लिए काफी दूर है किसान विबिन मांगो को लेकर आंदोलन करते हैं जबकि वाजब मांगो को सुनने वैग्यापन देने के लिए उनके बीच में जा रहा हूं कोरोना को लेकर आम ज जनसंपर्क के दौरान मास्क सैनिटाइजर वे सामाज़िक दूरी का भी ख्याल रखा जा रहा है उन्होंने कहा कि मेरे जीवन में पहला मुकदमा किसान हितों की लड़ाई लड़ते वे हो रहा है तो यह अच्छी बात है किसानों की मांग के अंदर जो किसानों की मांग एक 6 महीने के करोना काल के बिजली के और गरेलू के बिल सारे माप हो हमारी जाइज मांगे किसानों के उपर जो राजितिक द्वेस वावना से जो विजिलेंस की जा रही है यहां की विदाईक मौदे से मैं विदाईक मौदे को यह कहना चाहूंगा इस परकार की परसाशन को टूल की तरह इस्तेमाल ऐसा मत करो ऐसा हमने 2013-2018 में कभी नहीं किया और आपको उपर लाठी में डिसकॉम कारलय पर वोल्टे सी समस्या को लेकर मंगलवार को किसानों ने धर्ना प्रदर्शन किया तथा डिसकॉम के खिलाफ जमकर नाजिबाजी की करीब दो घंटे तक चले धर्ना प्रदर्शन के बाद में कैबिनेट मंतरी साले महुमत ने समस्या समादान आ जोड़े नलकूप के संक्या अधिक होने के कारण वोल्टे से जादा विद्ध आपूर्ती नहीं हो पा रही है जिससे आए दिन नलकूप पर बूस्टर जलकर खराब हो जाता है उन्होंने बताया कि वर्तमान में बुवाई के सीजन भी निकल रहा है और किसान बुवाई नहीं कर पा रहे है ना ही सिचाई हो पा रही है किसानों ने बताया कि सोडागॉर में गाओं के नलकूपो को सोडागॉर फीडर से जोडने और फीडर संक्या एक से हटा कर परियाप्ट वॉल्टेज के साथ में विदुद आपूर्ती करने की मांग को लेकर कई बार किया तता डिसकॉम के खिलाफ जम कर नारे बाजी की कैबिनेट मंतरी के आशवाशन के बाद में किसान मान गए वहीं किसानों ने धर्णा प्रदेशन की जानकारी मिलने पर जैसल मेर के पोकरन की तरफ से अपने दोरे पर जा रहे कैबिनेट मंतरी साले मौम्मद किसानों क कारले के आगे रुके तथा साथ ही किसानों के समस्यान के बारे में जानकारी भी ली इसके साथ ही किसानों से समझाईश की जिस पर किसानों ने धर्णा प्रदर्शन समाप्त कर दिया। समझाईश की जिस पर किसानों ने धर्णा प्रदर्शन समझाईश की जिस पर करना आसान हो जाती है। वहीं जैसरमेर के सीमावर्ती, करड़ा और पोछीना सहित करीब आदा दर्जन गावों की बकरियां रेत पर चड़कर सीमा पार कर चुकी है। गौर तलब है कि सीमा सुरक्षा बलके जवान यहां तारबंदी को लेकर सजक है, वहीं शिफ्टिंग सेन डियूज उनकी परिशानी की और बढ़ा रहा है। हाला कि जिस जगे ऐसी इस्तिती है उस जगे B.S.F के जवान जादा सतर्ख है लेकिन करीब 10 दिन पहले गावों को चड़ने के लिए निकली बकरिया तारबंदी पार कर पाकिस्तान चली गई। बता दे कि जैसलमेर में चलने वाली तेज आंधियों के कारण रेट से दोनों और आंधियों के साथ अपनी जगे बदलते रहते हैं। सीमावर्ती गाउं में ये आम बात है। आंधियों की वज़े से भी कभी रेट तारबंदी को पूरी तरीके से ढख लेती है तो कई बार तारबंदी के नीचे की रेट भी आंधियों से उड़ जाती है। पिछले दिनों ही जैसल में के सीमावर्ती गाउं करड़ा, पोछीना, बिठाउंडू, केड़ा, सुन्द्रा, गुजनगर और पांचाला गाउं में करीब 200 बक्रियां सीमा पार कर पाकिस्तान चली गई जिसे पशुपालनों के चेहरे पर चिंता की लकीरे उबर आई ग्रामिनों के मताबिक पोछीना गाउं के लाल सिंग की असी, चतुर सिंग की चालिस, हुकुम सिंग की बीस, भूम सिंग की दस वे सुजान सिंग की चालिस बक्रियां रेट पर चड़कर सरहत पार पहुँच गई है गौरतलब है कि इन जैसल मेर जिले में इन सीमावर्थी गाउं में आजीवका का एकमात्र सादरन पशुपालन ही है ऐसे में बक्रियों के सहरत पार जाने से अब उनके परिवारों का भरन पोछन करने के लिए परिशानी का कारण बन गया है क्रामिन पशुपाल को उन्हें सरकार से मुआफ़ा दे कर गरीब परिवारों की मदद की मांग की है जैसल मेर जिले से 120 किलो मेटर दूर करड़ा पोछना गराम वाशियों की सेंकड़ों की तादात में बक्रियां बोडर पार हो चुकी है लेकिन अभी तक उनको वापस दिलाने का कोई 10 दिन हो चुके हैं कोई समस्या का समाधा नहीं हुआ है जिला कलेक्टर और केबिनेट मंतरी को गयापन दिया जा चुका है उनसे अनुरोध है कि डियाईजी जैसलमेर बाड मेर से संपरक करके बक्रियां वापस दिलाने का कस्ट करें और जो सेडियों सतार दबी हुई है बोडर के तो उसतार की रेत को अटाया जाए ताकि आगे से कोई पसू आगे नहीं जाए ग्रामीनों कोई जीवन यापन करने के लिए एक ही सारा है जो पसू है पसू पे ही जीवन यापन किया जाता है बाकि सूखा शेतर है उनके अलाओ कोई जीवन यापन करने का साधन नहीं है तो आगे से एक अनुरुद है कि जो रेत के अंदर दबी हुई तार है उसको रेत को अटाकर तार को एक B.S.A.P. के लिए अलट किया जाए ता कि कोई पोडर पे जो गती विद्यां भी होती है उनका भी सामने से थोड़ा रोक लगे तो यही अनुरुद है कि B.S.A.P. से जो तार दबी हुई है उसको ओपन करके यह घटना दस और गिया अगस्त की है और 500 बकरियां गई है कारण है कि रेत के अंदर जो सुंद्रा पोस्ट है B.K.T.O. दबी हुई है तार पूरी रेत के अंदर तो उसके उपर दस फीट एक मंजिल से उपर रेत आई है तो उसमें आराम से कोई रोक टोक नहीं जा सकती है बकरियां और B.S.F. के जवानों के सामने से गई है जो सिफ्टिंग चैंज हो रही थी सुबह के मॉर्णिंग टाइम छे बजे बकरियां निकली है उनके सामने 200 की तादाद में बकरियां गई है पहले भी इसे बिलकुल मामूली बकरियां आती जाती रहती है जारों की संख के जार बकरियों दिलाने की कर्ष्ट करेगी है था हमें आसा एक राइब को बेजह से बगया बकरियां पारभी होई है लेकिन कोई आध तक आपिस नहीं नहीं शुनाई होती है और वहां पे जो तार बंदी थी वो बुलकुलके रेट से दिब गई कम से कम तीन चार किलमेट तक रेज़ से दबी दबी होने के कारण ये बक्रियां जाती है और वहाँ पे कम से कम बिंडरा तला और करड़ा पोचे न गाओं की कम से कम हर साल कम से कम दो सो चार सो बक्रियां जाती है हर साल आद हमारे मांग कलेक्टर साब को ग्यापन दिया गया, मिंतरी जीओ को ग्यापन दिया गया, इनसे यह मांग है कि टियाई जी बीज़ से बाद मेर जिसन में रहें उनसे बाता करके हमारी ये बक्रिया है केसे भिकर लोटा जो भवरा राम, नरसिंगा राम, नारायन राम, हरी राम, सुख राम, पेमा राम, प्रभू सुख पुत्र अनील चौलिया ने बारा ग्रीन बोर्ड ऑटोमेटिक इलेक्ट्रोनिक बेल छोटे बच्चों के बैठने के लिए पचास दरिया, प्रिक्षित कक्षा के लिए टेबल कुक्सी, वे नोटिस बोर्ड एक पानी की मोटर कारले के लिए अर्मारी, आठ छत पंके, सरपंच, शिवकरन, धूलिया, वेख्याता, धनराज, खोजा, महावीर, काला, वेग्रामिनों की उपसिती में विध्याले के प्रधान आचारे भोजाराम सिंगाटिया को सौपा है, गौर्तलब है कि एक साधरन किसान परिवार से थे, उन्होंने गाओं के विध्याले में 20 वर्षों तक संस्था प्रधान की रूप में सेवाएं दी है, जिला बाल कल्यान समीती के सदस्य वे अध्यक्ष भी रहे हैं वही पावटा में मंगलबार को कस्बे के प्रमुक चौरा हा, सुबाश चौक पर भाचपा कारेकरताओं द्वारा जंगे आजात के महानायक निताजी सुबाश चनर बॉस की 123 वी चैंती धूमधाम और उलास के साथ में मनाई गई इस अफसर पर पूर्व विधायक फूल सिंग भिंडा वे भाचपा पदर्दिकारियों वे कारेकरताओं ने निताजी की प्रतिमा पर माल्य अर्पन कर उने श्रद्दा पूर्वक याद कर नमन किया पूर्व विदायक फूल सिंग बिंडा ने कहा कि नेता जी करांती से ही आजादी दिलाने के पक्षथर इसलिए उन्होंने इसमें विदेशों में रहकर अपनी भूमी का बखु भी निर्वान किया और नौजवानों को एकितरित कर उनिस सो त्यालिस में आजाद हिंद फौज का गठन किया इसलिए उन्होंने नौजवानों में तुम मुझे खून दो मैं तुमें आजादी दूँगा इस पर बुलंद किया और युद लड़कर अंग्रेजों को परास करने में अपनी भूमी का निभाई बाचपा जिला मामंतरी कैलाश खातर ने कहा कि नेता जी एक मान पुरुष थे और आजादी दिलाने में उनकी एहम भूमी का भी महत्वपून थी इसलिए बिवन्बना में उनकी जैन्ती पर सरकार सारवजनिक रूप से अवकाश खोशित नहीं करती उन्होंने सरकार से मांग की है कि नेता जी की जैन्ती पर सामने का अवकाश खोशित किया जाए भीलवाड़ जिले के बिजॉलिया ब्लॉक में उपस्तित मात्मा गांधी राज के विध्याले अंग्रेजी माध्यम में थरोड़ा में अंग्रेजी माध्यम के पदो पर शिक्षकों के साक्षातकार लिए गए शहर के शार्षिन अगर इस्तित मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी कारले में पांच शिक्षकों के साक्षातकार लिए गए साक्षातकार जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमेक ब्रामाराम जिला शिक्षा अधिकारी प्रावरंबेक तैसीन अली विधालय प्रधन आचारे शंकलाल मीना और मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी रादेशाम शर्मा ने लिया इस दोरान शिक्षकों को अंग्रेजी में पूछे गए सवालों का कई शिक्षकों दोरा जवाब नहीं दिया गया साक्षातकार के दोरान एक शिक्षिका ने पांच लाइन गंतरंत दीवस पर बताने के बारे में पूछा गया मगर उसे जवाब देते वे नहीं बना इस पर मुख्य जुला शिक्षा अधिकारी रादेशाम शर्मा ने कहा कि हम यहाँ साक्षातकार के लिए नियुक्ति किया गया है हम रिपोर्ट उच अधिकारियों तक पहुचाएंगे वहीं से इनकी नियुक्ति की जाएगी सर महत्मागंदी इद्याले थरोदा जो मारा नविंदू से स्ताफित हुआ है अधिकार स्कूल उसके लिए सेकंड गेर्ड और लेवर सेकंड के टीचर्स का इंटर्यू आज कह जा रहा है और इस इंटर्यू में हमारे पांस पोस्टों सेकंड गेर्ड के लिए अभी साखसाथ का चल रहे हैं और पांचों वहीं सद्यापपका चैन करके हम जोन डायक्टरों मिस अजमेर भेजेंगे वहां से इनकी अपर्डमेंट जारी करेंगे थर्ड ग्रेड के टीचर्स लिए पांच पदी खली है और पांच ही आया है और पांचों में कोई पात्र नहीं होता तो उसका रहेगा विवाग के और सब्सक्राइब दॉसा में राश्ट्य मुस्लिम मासबां अमेर्ग कर पार्टी ऑफ इंडिया और इंडिया जसिस बोर सहित सैक्रोव भीम सैने को द्वार दौसा में हुए जाम बागडी दौसा मुकबीर बेटी को इंसाफ मिलने में दोश्यों के हो रही फासी में राश्ट्य मुसलिम मासबा के प्रमुक सैद साहेबे ने कहा जल्दी अगराजसान सरकार ने पीडितों को मुआफ़ा नहीं दिया और बाकी मुझ्रिमों को का गटन हो ऐसे में गंबीर मामरों में सैकडो सामाजिक कारी करता उन्हें इस बहन को इंसाफ दिलाने में एक जुठ हुए भीलवाडा में बढ़ते कोरोना संक्रमन के चलते अब चिकस्ता विभाग ने कोविड-19 का दायरा बढ़ाना शुरू कर दिया है अब रोजाना एक हजार से अधिक सैंपलों की जाच शुरू की जा रही है वहीं शहर में आज भी 41 मरीज संक्रमित मरीजों की और से आने के बाद में जिला का आकड़ा 1553 हो गया है बढ़ते मरीजों के कारण अब जिला प्रिशाषन ने भी आईसोलेशन वार्म में बैढ़के संक्रमित मरीज बढ़ाने को लेकर तैयारियां शुरू कर दी है मुख्य चिकिसा एवं स्वास विभा के सरकारी अधिकारी एवं डॉक्टर मुस्साख खान ने कहा कि भीलवाडा में अभी तक 719 संक्रमित मरीज आइसलेशन वार्ड में भरती है इसके साथ ही हमने जिले में कोरोना सैंपल के लिए भी कई जगों पर टीमों का गठन किया है और अब उप स्वासर केंदर पर भी एस सैंपल लिए जा सकेंगे अभी हमारी सैंपलिंग तीन गुणा तक बढ़ रही है आइसलेशन वार्ड में भी 800 बैड है और जिला कलेक्टर में 500 बैड बढ़ाने का नर्देश दिये गए है इसके तैयारी भी हमने शुरू करती है आज 41 केसे निकले हैं और इसके साथ ही बिलवाडा में पॉजिटिव केस जो है 1553 होगे है और हमारे पास जो एक्टिव केस है वो 717 एक्टिव केस हैं 719 केस हैं और चल दी है चहां भी पॉजिटिव केस निकलता है तोरंत हमारी आराटी मां पहुंचती है और कॉंटेक्ट को हम लोग आइंटिफाई कर रहे हैं कि किन-किन लोगों का इस अंपर हमें आए हैं और चटे दिन हम लोग कॉंटेक्ट का प्लस उसके एरिया में जितने भी सस्पेक्टेट केसे जहां सूपर स्टेडर हैं और उन लोगों के अमनोग सेंप्लींग कर देन है। चिला कलक्तर मोधेना आने के बाद तेस्टिंग सेंटर जो है दुगने कर दिये हैं और उसके अलावाद टेस्ट भी हमारे जो हैं सेंपल कलक्षें भी दुगना हो गया है. तो इस तरह से एक्यूट चलती है। कोविड केर की अगर बात है तो कोविड केर हमारे 800 बैड हमने कोविड केर के अभी बना के रखे हैं पॉजिटिक केसेज के लिए और अभी जो ऐसिंप्रमेटिक केसेज हैं उनको हम घर पर भी आइसोलेट करने हैं और हमारे सलिशन की मॉनेटरिंग के लिए हमने टीम्स भी लगा रखे हैं। पिछले कई वर्षों से बसी में अनाज मंडी में रोहिताश पुरा पर जाने वाली सडख निर्मान के लिए यहां के युवाओं ने राजनेताओं को और प्रशाशन को ग्यापन देने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। इसी सडख को लेकर हर बार राजनीती की जाती हैं और सडख बनाने के दावे किये जाते हैं। पर बड़ी बात ये है कि आज़ादी हुई इसके बाद भी यहाँ पर सडक निर्मान नहीं हुआ यह दावा वहां के ग्रामिन कर रहे हैं। अब इसकी सूचना डीपी के नियूस को लगी तो डीपी के नियूस समवादाता चंद्र मोहन शर्मा रोहताशपुरा गाउं की सडक की ग्राउंड रिपोर्ट लेने पहुँचे इधर समवादाता चंद्र मोहन शर्मा को रोहताशपुरा सडक तक पहुँचने के लिए कई स मस्याओं का सामना करना पड़ा अनाज मंडी से गुमते ही करीब 500 मिटर की दूरी पर ही सड़क में बड़ा गड़ा था जिसके चलते महां के ग्रामिंट सड़क के नजदी की बांध के उपर से पाल से सड़क पार कर रहे थे फिर क्या था इसी तरह डीपी के न्यूस की टीम भी यहां के बांधों के उपर बंदी पाल के जरिये दूसरी सड़क पर पहुँची पर बांध के उपर से जा रही 11,000 केवी की लाइन सिर से टच होने को तयार ही थी लाइन और सिर के बीच चार से पांच फीट के दूरी रही होगी ऐसी कई समस्याओं के साथ हम पहुँच गए बसी के रोहिताश पुरा गाउं में फिर हमने जानना चाहा कि वहां की ग्राउं रिपोर्ट कुछ देर में वहां के हालाद देखने के बाद में हमने सुचा कि डीपे के नियूस के दर्शकों को भी एक बार रोहिताश पुरा गाउं की सड़क का नजारा दिखाएं नमस्कार शुवागता आप सभी का आज हमाँ पोचे है राजस्तान की राजदनी से करीब 25-26 किरोमेटर की दूरी पर बस्री के रोहतासपुरा गाम की मैं आज मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगा और यहां का ग्राउंड लेवल की बात करें तो यहां की रोहतासपुरा यान उसन तक नहीं बनी है बड़ी बात ये है कि आजदी की बाद से कितनी पार्टिया इक इतने राजड़नित आए और यहांके कितने पिसाफन के दिया है क्या क्या स्ट कोई भी नहीं था कि बनां सके था सठक जादा दोर भी नहीं थी भाए किलोमेटर के लगवे सड़क बता किन किन लोगों को आपने ग्यापन दे रखा पहले आप मुझे आपका सुबनाम मेरे नम राजकुमार सर मैं सड़क के लिए 2014 से लगातार परियास कर रहा हूं सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें लेशान करें तो उन्होंने वहां से निकाल दिया कि अगर आपने वोड़ दिया तो हमारे गाऊं को सोड़क को होड़ो can go to आपके आपके गाउं से हमारे को कोई वोट नहीं मिलेते हैं उस बज़े से क्या सब्सक्राइब उनके लग रहा है निवदन को आपने मुद्द के उठाया और भी गाउं के लोग है सब्सक्राइब निवारे जाने के लिए इसका निर्मान होता यह आगरा रोड जो एन्स ग्यारा थी वर्तमान वे एक इस्टेट आईवी जो तोंगा गंगापूर वाला लाज़सूट वाला है उसको जोड़ता है यह मैं रास्ता है जो कभी भी एनस ग्यारा बंद होता है और इदर से लोग आवाजावी होती है बसों का निर्मान बसी भी जाती है त्रक भी जाते हैं पर कच्छा मार गए यहां पर काफी बार एक्षिज बिल्कुल साथ वर्स अक्ता आज तक हमने सड़क देखी नहीं है और पता आज़ादी के पहले भी क्या रही होगी जो आज सु मुझूद है इन्होंने भी कई लोगों का उगत कराया कई बार इन्होंने परियास करने की कोशिस की पर कुछ भी नहीं हो पा रहा यानि कि जो विदान सब्सक्राइब देख लीजिए ज्यादा नहीं एक बार बना दीजिए आप इस अच्छा है कि अपने ग्राउंड बहुत इसे देखी और विकास करने की सोचे जो देना इह नहीं बोल रहा हिए ना डीप इसे बोल रहा है कि आ अपने मुझे वोट outta घुठ कर रहुत आप तो यह थोड़ी होता यानि कि आहले बनेगी आज आज अद्री गुज गई पांस साल भी गुज़र जाएगी जिसे जी रहें वेसे जी लेंगे पर एक बार आप खुद देखिए कभी आपका इधर से आना जाना हुआ क्या एक बार इस देख लिजिए अगर आना जाना होता तो यह जड़क एसे नहीं होती अगर एक बार मुक्य मंत्री भी इधर से पर मैं बताओं आपको जो अतिकर्मन इसके चलते सड़क नहीं बने गई तो अतिकर्मन वाले तो अधिकर्मन वाले तो आज नहीं तो तीन साल बाद में फिर दूसरे विदाएंगे वह बनाएंगे तो फिलाल हमारा राजस्तान में बस इतना ही आप देखते रही डिपी के न्यूस नमस्कार झाल